ਇਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਖੇਡ ਮੁਕੱਦਰਾਂ ਦੀ, ਇੱਥੇ ਹਿੰਮਤ ਜਟਾਉਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਰਾਹ ਔਖਿਆਂ ਤੇ ਚੱਲ ਕੇ ਹੀ ਕਿਸਮਤ ਚਮਕਾਉਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ।
जब मैं छः महीने की थी तो मैं, मेरे जैसे पेरेंट्स बताते हैं, मैं बहुत ही एक्टिव बेबी थी, तब मैं पकड़ पकड़ के चल भी लेती थी। तो उसके बाद एक बच्चों को जैसे पोलियो ड्रॉप्स लगती हैं, तो वो जो पोलियो ड्रॉप्स थी वो बाहर से आती थी उस टाइम पे। तो जिस वो कंटेनर में आ रही थी उसका कोई रेफ्रिजरेटर सिस्टम था जो ख़राब हो गया था, तो उसके कारण जो सारी पोलियो ड्रॉप्स थी वो सारी ही मेडिसिन्स ख़राब हो गई। तो जितने भी उस टाइम बच्चों को लगी थी सबको ही पोलियो हो गया था। मुझे जब ये अटैक हुआ था तो मेरी वॉइस तक चली गई थी।
ਕਈ ਵਾਰ ਖੁਦ ਨਾਲ ਜਾਂ ਰੱਬ ਨਾਲ ਵੀ ਇਹ ਸ਼ਿਕਵੇ ਜ਼ਰੂਰ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਣਗੇ ਕਿ ਮੈਂ ਹੋਰਾਂ ਵਾਂਗ ਕਿਉਂ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਆ।
तो पहले पहले तो फील होता था, लेकिन जैसे जैसे मन में पॉजिटिविटी पॉजिटिविटी आती रही और पेरेंट्स की सपोर्ट, सोसाइटी की भी तब सपोर्ट थी मेरे को। मुझे लगता था कि अब भगवान ने मुझे एक टेस्ट दिया है जो कि मुझे इसको फेस करना है और कैसे फेस करना है ये मेरे पे डिपेंड करता है।
ਇਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਖੇਡ ਮੁਕੱਦਰਾਂ ਦੀ, ਇੱਥੇ ਹਿੰਮਤ ਜਟਾਉਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਰਾਹ ਔਖਿਆਂ ਤੇ ਚੱਲ ਕੇ ਹੀ ਕਿਸਮਤ ਚਮਕਾਉਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਸਤਰਾਂ ਢੁਕਦੀਆਂ ਨੇ amritsar ਤੋਂ ਮਹਿਲਾ ਸਾਕਸ਼ੀ ਖੋਖਰ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਤੇ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੋੜ-ਮੋੜ ਤੇ ਔਕੜਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਕੁਝ ਲੋਕ ਉਹਨਾਂ ਔਖੇ ਹਾਲਾਤਾਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਉਂਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਅੱਗੇ ਝੁਕ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਕੁਝ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਅਜਿਹੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਹਾਲਾਤਾਂ ਦਾ ਡਟ ਕੇ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਸਮਾਜ ਦੇ ਹੋਰਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਵੀ ਮਿਸਾਲ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੁੜਨਗੇ ਮਹਿਲਾ ਸਾਕਸ਼ੀ ਖੋਖਰ, ਜੋ ਕਿ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਬਚਪਨ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਹੀ ਇੱਕ ਔਖੇ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲੰਘੇ ਨੇ। ਚਾਹੇ ਹੁਣ ਦੇ ਸਫ਼ਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਇਹ ਇੱਕ ਸੈਲਫ ਐਂਟਰਪ੍ਰੈਨਿਓਰ ਨੇ ਔਰ ਖੁਦ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਖੜ੍ਹ ਕੇ ਹੋਰਨਾਂ ਲਈ ਵੀ ਮਿਸਾਲ ਬਣੇ ਨੇ। ਤਾਂ ਕਹਾਣੀ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਸਿੱਧਾ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਜਿਹੇ ਹਾਲਾਤ ਬਣੇ ਸੀ ਜਾਂ ਕਿਸ ਮੋੜ ਤੇ ਆ ਕੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿ ਹੁਣ ਅਗਾਂਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਦ੍ਰਿੜਤਾ ਨਾਲ ਅੱਗੇ ਵਧਦੇ ਰਹੇ ਤੇ ਅੱਜ ਹੋਰਨਾਂ ਲਈ ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਬਣੇ।
जब मैं छः महीने की थी तो मैं, मेरे जैसे पेरेंट्स बताते हैं, मैं बहुत ही एक्टिव बेबी थी, तब मैं पकड़ पकड़ के चल भी लेती थी। तो उसके बाद एक बच्चों को जैसे पोलियो ड्रॉप्स लगती हैं, तो वो जो पोलियो ड्रॉप्स थी वो बाहर से आती थी उस टाइम पे। तो जिस वो कंटेनर में आ रही थी उसका कोई रेफ्रिजरेटर सिस्टम था जो ख़राब हो गया था, तो उसके कारण जो सारी पोलियो ड्रॉप्स थी वो सारी ही मेडिसिन्स ख़राब हो गई। तो जितने भी उस टाइम बच्चों को लगी थी सबको ही पोलियो हो गया था। तो वो ये कह सकते हैं कि एक जो रक्षक दवाई थी वो भक्षक बन गई। तो हम तो इसको डॉक्टरों की अलगर्जी भी कह सकते हैं और एक किस्मत भी कह सकते हैं।
ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਜੋ ਅੱਗੇ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਸੀਗਾ ਉਹ ਬੜਾ ਤਣਾਅਪੂਰਨ ਲੰਘਿਆ ਹੋਏਗਾ, ਉਹ ਸਫ਼ਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸੀ, ਕੁਝ ਉਹ ਬਿਆਨ।
जैसे कि मुझे जब ये अटैक हुआ था तो मेरी वॉइस तक चली गई थी, लेकिन मेरे पेरेंट्स ने उम्मीद कभी भी नहीं छोड़ी। वो मेरा इलाज कराते रहे, जहाँ से कोई बताता था वो वहाँ ले जाते थे। तो उसका रिज़ल्ट ये आया कि मेरी आवाज़ भी रिकवर हो गई, प्लस मेरे बॉडी पार्ट्स भी चलने शुरू हो गए, पहले से बेहतर हो गए। तो ऐसे ही इलाज होता गया होता गया और वो बेटरमेंट की तरफ चलते गए।
ਜਦੋਂ ਅਕਸਰ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਗੇ ਵਧਦੇ ਰਹੇ, ਉਮਰ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਹੋਰ ਪੜਾਵਾਂ ਤੇ ਵੱਧਦੀ ਗਈ, ਕਈ ਵਾਰ ਖੁਦ ਨਾਲ ਜਾਂ ਰੱਬ ਨਾਲ ਵੀ ਇਹ ਸ਼ਿਕਵੇ ਜ਼ਰੂਰ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਣਗੇ ਕਿ ਮੈਂ ਹੋਰਾਂ ਵਾਂਗ ਕਿਉਂ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਆ, ਜਾਂ ਮੇਰੇ 'ਚ ਕੀ ਕਮੀ ਆ, ਜਾਂ ਮੈਂ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ 'ਚ ਕਿਉਂ ਭਾਗ ਨਹੀਂ ਲੈ ਪਾਉਂਦੀ। ਇਹ ਸਭ ਸ਼ਿਕਵੇ ਫਿਰ ਜ਼ਿਹਨ ਵਿੱਚ ਰਹੇ ਜਾਂ ਰੱਬ ਨਾਲ ਕਿੱਦਾਂ ਸਾਂਝੇ ਕੀਤੇ?
जैसे जैसे मैं बड़ी हुई, मेरी स्कूलिंग चलती रही। मेरे पेरेंट्स ने ये अश्योर किया कि मेरी स्कूलिंग कहीं पे भी ना रुके, मैं पढ़ाई करूं और एक अच्छा मुझे एजुकेशन अच्छी मिले। तो उनकी मोटिवेशन तो थी थी प्लस मेरे को एक फ्रेंड्स भी बहुत अच्छी मिली जो कि मुझे मोटिवेट करती रहती थी और हमेशा हम ऐसी जगहों का वो प्लान मेरे लिए करती थी कि जहाँ मैं आसानी से जा सकूँ। जैसे कि आपने बोला कि रब से क्या शिकवा था, तो पहले पहले तो फील होता था, लेकिन जैसे जैसे मन में पॉजिटिविटी पॉजिटिविटी आती रही और पेरेंट्स की सपोर्ट, सोसाइटी की भी तब सपोर्ट थी मेरे को, तो मुझे लगता था कि अब भगवान ने मुझे एक टेस्ट दिया है जो कि मुझे इसको फेस करना है और कैसे फेस करना है ये मेरे पे डिपेंड करता है। तो मैंने बहुत ट्राई किया हर हर्डल्स को ओवरकम करने की। फिर एक टाइम आ गया था जब मैं भगवान को कहती थी, वाई मी नहीं कहती थी, ट्राई मी कहती थी। कि मैं ये नहीं कहती थी कि मेरे साथ ही क्यों हुआ। जनरली हमारे साथ कुछ अच्छा होता है तो हम कभी नहीं, कभी भी नहीं बोलते कि भगवान ने हमारे साथ अच्छा किया है, लेकिन बुरा होता है तो हम ज़रूर कहते हैं कि हाँ भगवान ने हमारे साथ क्या किया, ये मेरे साथ ही क्यों हुआ। जबकि हमें ये समझना चाहिए कि भगवान उन्हीं पे प्रॉब्लम्स और उन्हीं के टेस्ट लेता है जो कि उसके केपेबल होते हैं और जो कि एक उसको अच्छे रिजल्ट्स दे सकते हैं। तो मैंने हमेशा ही ये बोला कि ट्राई मी, कि एक के बाद एक हर्डल आई, लेकिन मेरे पे इतनी ब्लेसिंग्स थी भगवान की कि वो पार होती गई।
ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇੱਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਉਮੀਦ, ਇੱਕ ਆਸ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਅਗਾਂਹ ਵਧਦੇ ਰਹੇ। ਐਂਟਰਪ੍ਰੈਨਿਓਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦੋਂ ਪੈਰ ਧਰਿਆ, ਕੀ ਸੋਚ ਆਈ ਕਿ ਮੈਂ ਖੁਦ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਖੜੋਗਾ?
जब मैंने अपनी स्टडीज़ कंप्लीट करी तो मेरे फादर ने मेरे लिए एक बिज़नेस सेटअप किया कि ताकि मैं बाहर जाऊं, घर से बाहर निकलूं, मुझे एक्सपोजर मिले, मुझे सोसाइटी के साथ डील करना आए, प्लस जो भी मेरे में अगर कोई कॉम्प्लेक्स हो तो वो भी निकल जाए। कि जैसे जैसे आप लोगों से मिलते हो, बात करते हो, तो आप में एक कैपेबिलिटी आती है, एक आप में कॉन्फिडेंस आता है लोगों को फेस करने का, जो कि मैंने देखा कि उस टाइम पे और आज भी मैं ये देखती हूँ कि कितने लोगों में नहीं होता, just because of the society, कि सोसाइटी उनको ऐसी नज़र से देखती है कि ये डिसेबल्ड हैं, जबकि मेरी नज़र से वो एक डिफरेंटली एबल्ड हैं।
आज हम कोई भी एक इंसान लेते हैं, अगर उसमें दस खामियां हैं तो दस खूबियाँ भी होती हैं। अगर भगवान एक रास्ता बंद करता है तो दो रास्ते खोलता भी है। तो मैं सोसाइटी को ये भी एक बात बोलना चाहूँगी कि फ़िज़िकल अपीयरेंस को इतना मायने ना दें कि किसी की फ़िज़िकल अपीयरेंस को देख के उसकी कैपेबिलिटी, उसकी एबिलिटी का अंदाज़ा ना लगाएं।
आज हमारी शादी को अप्रॉक्सीमेटली सिक्सटीन ईयर हो गए हैं। जब मैं उनसे मिला तो हर एक के दिमाग में एक थॉट आती है ना, तो डिसेबिलिटी को देख के तो मेरे दिमाग में एक ही चीज़ आई, disability is just a thought, ठीक है ना। वो हमारे ऊपर है कि हम किसी को किस नज़रिए से देखते हैं। वो कहते हैं ना कि बुरे ने बुरा और अच्छे ने अच्छा कहा मुझे, बुरे ने बुरा और अच्छे ने अच्छा कहा मुझे, जिसके पास जो था उसने वही दिया मुझे। तो मेरे को तो उनमें से अच्छा ही दिखता था। और सबसे बेस्ट बात थी कि उनमें एक जज्बा था लोगों के लिए कुछ करने का। हम ये कहते हैं कि उनको हेल्प की ज़रूरत है, लेकिन वो हमेशा दूसरों की हेल्प के लिए तैयार हैं।
ਪੋਲਿਓ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਉਤਾਰ ਚੜ੍ਹਾਅ ਆਏ ਔਰ ਮੌਜੂਦਾ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਉਹ ਸਹਾਰੇ ਦੀ ਮਦਦ ਦੇ ਨਾਲ, ਵਿਸਾਖੀ ਦੇ ਸਹਾਰੇ ਦੀ ਮਦਦ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਇਹ ਰਾਹ ਨੂੰ ਅਗਾਂਹ ਤਾਂ ਵਧਾਉਂਦੇ ਵਿਖਾਈ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਹੋਰਨਾਂ ਲਈ ਇੱਕ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਸਰੋਤ ਵੀ ਨੇ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਹੁਣ ਦੇ ਮੌਜੂਦਾ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਐਨਜੀਓ ਦੀ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਔਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਸੋਚ ਵੀ ਇਹੀ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸਭ ਫਿਜ਼ੀਕਲੀ ਚੈਲੰਜ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬਰਾਬਰ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਨਾਲ ਦੇਖਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਕਸਰ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਵਰਗ ਦੇ ਲੋਕ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜੋ ਰੁਝਾਨ ਹੈ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਇੱਕ ਵੱਖਰਾ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ, ਬਟ ਜੋ ਕਿ ਗਲਤ ਹੈ। ਜਿਸ ਨੂੰ ਚੱਲਦਿਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਚਾਹੇ ਮੈਂ ਵੀ ਇਸ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਇਸੇ ਔਖੇ ਰਾਹਾਂ 'ਚੋਂ ਹੰਢਾਇਆ ਔਰ ਹੁਣ ਵੀ ਹੰਢਾ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਪਰ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਣਚਾਹੇ ਹਾਲਾਤ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜੋ ਕਿ ਮਨੁੱਖ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਜੇ ਅਸੀਂ ਦ੍ਰਿੜਤਾ ਦੇ ਨਾਲ, ਬੁਲੰਦ ਹੌਸਲਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਰਾਹਾਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਾਂਗੇ, ਇਹਨਾਂ ਔਖੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਾਂਗੇ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਫਤਿਹ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਭਰਪੂਰ ਆਨੰਦ ਵੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। amritsar ਤੋਂ ਨਿਤਿਸ਼ ਸੱਬਰਵਾਲ, News18 Punjab.